Bandhan bank personalloan. आज हम इस वीडियो में बंधन बैंक से personal loan kaise apply होता है इस विषय के ऊपर बात करने वाले हैं। loan apply करने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगा और लोन की फीचर और बेनिफिट क्या-क्या होंगे। इसके अलावा बैंक जो है क्या-क्या फीस और हिडन चार्जेस आपको लगाता है। इस वीडियो में आपको इन सभी विषयों के ऊपर डिटेल में जानकारी दी जाएगी और loan apply करने का भी आपको पूरा प्रोसेस बताया जाएगा। अगर आप फर्स्ट टाइम personal loan लेना चाहते हैं तो बंधन बैंक से क्या लोन आपको लेना चाहिए या नहीं, लास्ट में मैं अपना ओपिनियन भी बताऊंगा। तो आज का ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है उन लोगों के लिए जो फर्स्ट टाइम loan apply करना चाहते हैं। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो में जो भी इंफॉर्मेशन आपको दी जाएगी वो आपको personal loan लेने में काफ़ी हेल्प करेगी। तो आइए दोस्तों, इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। पसंद आए वीडियो लाइक करके जाना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। दोस्तों सबसे पहले बंधन बैंक के लोन के बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी दे देते हैं। अगर लोन अमाउंट की बात करें तो बंधन बैंक जो है मिनिमम पचास हज़ार रुपया और मैक्सिमम आपको पंद्रह लाख रुपए तक का लोन ऑफर करता है। अगर टाइम पीरियड की बात करें तो आपको कम से कम बारह महीने दिए जाएंगे और मैक्सिमम आप पाँच सालों के लिए बंधन बैंक से लोन ले सकते हैं। अगर दोस्तों हम इंटरेस्ट रेट की बात करें तो इनका इंटरेस्ट रेट जो है साढ़े दस परसेंट से स्टार्ट होता है। अगर आप कम सिबिल स्कोर वाले हैं या आपका इनकम का सोर्स कम है तो आपको यहाँ पर कम से कम चौदह साढ़े चौदह परसेंट के ऊपर लोन मिलेगा। तो मैं बताना चाहूँगा personal loan जो होता है अनसिक्योर लोन होता है। बैंक वाले जो हैं आपको ज़्यादा चार्ज करते हैं क्योंकि ये अनसिक्योर लोन कैटेगरी में आता है। अगर आपको personal loan लेना है तो आपको इतना इंटरेस्ट रेट वेयर करना ही होगा। अब अगर बात करें अगर टाइम पीरियड की तो यहाँ पर मैक्सिमम आपको जो है पाँच साल दिए जाएंगे लोन को रीपेमेंट करने के लिए। अगर आप loan apply करना चाहते हैं तो सिंपल सा आपको ऑनलाइन एक आवेदन करना है। बैंक वाले जो है आपको बड़े अच्छे तरीके से गाइड करते हैं। उसके बाद जो है लोन की अमाउंट आपके खाते में आने तक का समय दो दिन का है। बैंक जो है दो वर्किंग डेज का समय लेता है। अगर आप अपने डॉक्यूमेंट सबमिट कर देते हैं तो आपका जो है लोन का अमाउंट दो दिन के अंदर अंदर आपके बैंक खाते में आ जाएगा। अब दोस्तों एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात करेंगे। अगर आपको बंधन बैंक से personal loan लेना है, अगर आप कहीं पे जॉब करते हैं तो आपकी उम्र कम से कम इक्कीस साल होनी चाहिए। अगर आप बिजनेसमैन हैं तो आपकी उम्र कम से कम तेईस साल होनी चाहिए और लोन कंप्लीट करते हुए आपकी उम्र साठ साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। मतलब मैच्योरिटी के टाइम आप मैक्सिमम साठ साल के ही होने चाहिए, इसके ज़्यादा वालों को ऑफर नहीं दिया जाएगा। मतलब पचपन वाले यहाँ पर कंसीडर कर लिए जाएंगे। तो दोस्तों बताना चाहूँगा आपका इनकम का सोर्स अच्छा होना चाहिए। सिबिल स्कोर अगर आपका मजबूत हुआ तो आप यहाँ पर पंद्रह लाख रुपए तक का लोन का ऑफर भी ले सकते हैं। बंधन बैंक जो है आपको पंद्रह लाख रुपए तक का मैक्सिमम personal loan provide करता है। आप दोस्तों बात करते हैं डॉक्यूमेंटेशन पार्ट के बारे में। अगर आपको personal loan लेना है बंधन बैंक से तो आपके पास कौन-कौन से डॉक्यूमेंट होने चाहिए। आपके पास Aadhaar card, PAN card mandatory है। इसके अलावा अगर आप जॉब करते हैं तो आप सैलरी स्लिप लगा सकते हैं। अगर आप बैंक स्टेटमेंट देना चाहते हैं तो अब भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, फॉर्म सिक्सटीन का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो आपको जो है अपनी आईटीआर देनी होगी।
दो सालों की आईटीआर यहाँ पर कंपलसरी है, विद आपको कंप्यूटेशन यहाँ पर लोन लेते समय ये चीज़ें देनी होगी। अगर बात करें, अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड के केस में आते हैं, अगर आप बिजनेसमैन हैं, तो आपको जो है अपना profit and loss account with balance sheet आपको आईटीआर के साथ सबमिट करना होगा, तभी जो है आपको यहाँ पर लोन का ऑफर दिया जाएगा। आप दोस्तों Bandhan bank se loan लेने के बाद आपको क्या-क्या फीस और हिडन चार्जेस लगाए जाते हैं उसके बारे में आपको जानकारी दे देते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे प्रोसेसिंग फ़ीस के बारे में। अगर आप loan apply करते हैं तो यहाँ पर एक परसेंट आपको प्रोसेसिंग फ़ीस लगाई जाती है। अगर आप चेक के माध्यम से ईएमआई पे करते हैं, आपका चेक बाउंस हो जाता है, तो ईएमआई ब्रेक होने के बाद आपको जो है पाँच सौ रुपया यहाँ पर चार्ज लगाया जाएगा। तो दोस्तों अगर बात करें लेट फीस पेमेंट की, तो उस केस में जितनी भी आपकी आउटस्टैंडिंग ईएमआई बनती होंगी उसके ऊपर आपको दो परसेंट यहाँ पर चार्ज लगाया जाता है। तो ये सारे चार्जेस जो हैं आपकी ईएमआई के ऊपर एप्लीकेबल हो जाते हैं। अगर दोस्तों आपको फोर क्लोजर स्टेटमेंट चाहिए तो सौ रुपया वहाँ पर उसका चार्ज रहेगा। अगर आप पार्ट पेमेंट करना चाहते हैं अपने personal loan की तो वो यहाँ पर आप कर नहीं पाएंगे, क्योंकि पार्ट पेमेंट यहाँ पर अलाउड बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप डुप्लीकेट स्टेटमेंट निकालना चाहते हैं तो सौ रुपया वहाँ पर चार्जेस रखा गया है। अगर आपको डुप्लीकेट एनओसी चाहिए तो उस केस में भी तीन सौ रुपया यहाँ पर आपसे चार्जेस लिया जाएगा। अगर दोस्तों बात करें फोर क्लोजर चार्जेस की, अगर आप लोन एक साल के अंदर अंदर बंद करवाते हैं तो चार परसेंट यहाँ पर आपको चार्जेस देना होगा, जो भी आपकी आउटस्टैंडिंग अमाउंट बचती होगी। अगर बात करें एक साल के बाद करते हैं तो दो परसेंट यहाँ पर कम से कम जो है चार्ज आपको फोर क्लोजर चार्जेस के रूप में देने होते हैं। अगर दोस्तों डॉक्यूमेंट रिट्रीवल चार्जेस की बात करें तो यहाँ पर पाँच सौ रुपया उसका चार्ज रखा गया है। अगर आपको कोई भी डॉक्यूमेंट रिट्रीव करना है तो उस केस में पाँच सौ रुपया यहाँ पर आपको चार्जेस देना होगा। तो दोस्तों ये सभी प्रकार के चार्जेस personal loan में एप्लीकेबल होते हैं। अगर आप personal loan लेते हैं तो आपको हमेशा ईएमआई को टाइम सर ही पे करना होता है। अगर आप डिले करेंगे तो आपको दिक्कत परेशानी होगी। ये सारे चार्जेस जो है आपको लगाए जा सकते हैं। अगर आप सही तरीके से लोन को रीपे करते हैं तो आपको कभी भी कोई दिक्कत परेशानी नहीं आती है। अब दोस्तों आपको loan apply करने का पूरा प्रोसेस बताते हैं। तो हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको loan apply करने का लिंक दिया गया है। उस लिंक को जब आप क्लिक करेंगे तो सेम ये पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर मैं आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि आपको क्या करना है। दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर एज़ पर पैन कार्ड जो भी आपका नाम है फर्स्ट कॉलम में आपको नाम डालना है। उसके बाद जो है दोस्तों आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी है। जो भी आपकी ईमेल आईडी है वो ईमेल आईडी वाले कॉलम में डालेंगे। उसके बाद जो है दोस्तों आपको मोबाइल नंबर डालना है और मोबाइल नंबर डालने के बाद पिन कोड का यहाँ पर ऑप्शन आएगा। पिन कोड का ऑप्शन आपको यहाँ पर चूज़ करने के बाद पिन कोड डालना है और अपनी सिटी आपको सेलेक्ट करनी है। अगर आपको गांव का नाम नहीं सेलेक्ट करना है, यहाँ पर जो भी सिटी है वो सिलेक्ट करेंगे और आपको जो है इन्फॉर्मेशन सबमिट करनी है। तो ये सारी डिटेल हम यहाँ पर डाल के इसे सबमिट करते हैं और आपको आगे का प्रोसेस दिखाते हैं। दोस्तों जब आप अपनी इन्फॉर्मेशन डाल देंगे, सबमिट करेंगे तो thank you का मैसेज रिसीव हो जाएगा। We will get in touch with you shortly. तो यहाँ पर हमारी इन्फॉर्मेशन बैंक के पास पहुँच गई है। Bandhan bank के अधिकारी हमें कॉल करेंगे और आगे का फर्दर प्रोसेस बताएंगे कि लोन कैसे अप्लाई होगा। तो दोस्तों आपको वेट करना है। अगर आपको बैंक की तरफ से कॉल ना आए तो आप अपनी नज़दीकी शाखा में संपर्क कर सकते हैं जहाँ पर आपने अपना सेविंग अकाउंट खुलवाया है। अगर आप डायरेक्ट ब्रांच से जाकर loan apply करना चाहते हैं तब भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पर आपको कॉल के माध्यम से भी बैंक के अधिकारी आपको सूचित करेंगे और लोन का प्रोसेस काफ़ी अच्छे तरीके से बताएंगे। तो आपको जो है थोड़ा सा वेट करना है। तो यही प्रोसेस होता है, बस आपको और कुछ नहीं करना है, बस आपको जो है कॉल का वेट करना है, तभी जो है आपको आगे का प्रोसेस वो बैंक के अधिकारी ही बताएंगे। तो दोस्तों उम्मीद है आप समझ गए होंगे कि आपको Bandhan bank se loan kaise apply करना है। अब लास्ट में एक ही क्वेश्चन उठता है कि क्या आपको Bandhan bank se loan लेना चाहिए या नहीं। चलिए आपको अपना ओपिनियन बताते हैं। दोस्तों अगर आप सिटी से बिलोंग करते हैं, किसी बड़े शहर से बिलोंग करते हैं, तो आपको अगर personal loan लेना है तो उस केस में बंधन बैंक का ऑप्शन आपके लिए बढ़िया रहेगा, क्योंकि बंधन बैंक जो है आपको काफ़ी बड़ी अमाउंट के साथ लोन का ऑफर देता है। अगर आप छोटे एरिया से बिलोंग करते हैं, अगर आप गांव कस्बे से हैं, तो उस केस में जो है आपको मे बी ऑफर यहाँ पर ना आए, कॉल ना आए, तो आपको वेट नहीं करना है, आपको दूसरा ऑप्शन जरूर देखना है। अगर आप आधार कार्ड पैन कार्ड के बेसिस पे दस बीस पचास हज़ार रुपये का लोन चाहते हैं तो उसके लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगाए हुए हैं, वहां पर जाकर उन एप्लीकेशन के माध्यम से आप तुरंत लोन ले सकते हैं। अगर आपको बड़ी अमाउंट के साथ लोन चाहिए तभी आप बंधन बैंक के साथ जाइएगा, अदरवाइज़ आपको एप्लीकेशन के माध्यम से ही लोन ले लेना चाहिए। दोस्तों ओपिनियन के तौर पर मैं यही कहना चाहूँगा, अगर आप मेट्रो सिटी से बिलोंग करते हैं, बड़ी अमाउंट के साथ आपको लोन चाहिए तो आप इस बैंक के साथ जा सकते हैं। बैंक बढ़िया है, आपको personal loan जरूर प्रोवाइड करेगा। उम्मीद है आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है लाइक कर देना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके हमारी फैमिली को ज्वाइन करना, क्योंकि यहाँ पर आपको बैंकिंग, लोन, फाइनेंस से संबंधित जानकारियाँ दी जाती हैं। मिलते हैं दोस्तों किसी नए वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। नमस्कार।